महिलाएं संस्कार की जननी, ममता का आंचल और परिवार की धुरी। महिलाओं की दूरगामी सोच, बुद्धिमत्ता एवं नेतृत्व क्षमता का प्राचीन काल से ही इतिहास गवाह रहा है। देश हो या प्रदेश, हर स्तर पर महिलाओं ने अपनी नेतृत्व क्षमता को साबित करते हुए सफलता के परचम लहराए हैं। मगर फिर भी समाज की रूढ़िवादी सोच की वजह से महिलाओं को उतने अवसर नहीं दिए गए जितने की वो हकदार थीं। लेकिन अब वर्तमान में मध्य प्रदेश शासन द्वारा महिला सशक्तिकरण की दिशा में हो रहे विशेष प्रयासों के अंतर्गत विभिन्न योजनाएं एवं कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं। महिला सशक्तिकरण के उन्हीं कार्यक्रमों में से एक है तेजस्विनी।
आंखों में सपनों का नया जहान लिए, आसमां छूने चली ऊंची उड़ाने लिए, अंधियारे को जीत रही उम्मीद की रोशनी। तेजस्विनी, तेजस्विनी, तेजस्विनी। सूखी पड़ी जमीनों को ये हरा भरा कर डालेगी, जीवन के हर एक पन्ने को रंगों से भर डालेगी। रुकती नहीं विरोधों से ये सदा लड़े अवरोधों से ये, रुकती नहीं विरोधों से ये सदा लड़े अवरोधों से ये। हार नहीं सीखी इसने ये जीतने को बनी, हार नहीं सीखी इसने ये जीतने को बनी। तेजस्विनी, तेजस्विनी, तेजस्विनी।
नारी सशक्तिकरण की मशाल को अपने तेज से दीपित करता तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम महिला वित्त एवं विकास निगम का सफल कार्यक्रम है, जिसने ग्रामीण इलाकों में महिलाओं की सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक सशक्तिकरण के लिए योजनाबद्ध तरीके से कार्य किया है।
वर्ष 2007 से प्रदेश के 6 जिलों पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, बालाघाट, मंडला और डिंडोरी में संचालित तेजस्विनी कार्यक्रम के अंतर्गत महिलाओं के स्व सहायता समूह बनाकर उन्हें उन्नति के अवसर उपलब्ध कराए गए। उनका हर संभव सहयोग किया गया एवं उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए हर तरह से मार्गदर्शित किया गया। तेजस्विनी द्वारा जब उन्हें राजनीति के क्षेत्र में भी आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया गया तो परिणाम न केवल सुखद बल्कि बेहद चौंकाने वाले रहे। ग्रामीण इलाकों की वो महिलाएं जो कभी राजनीति के नाम पर घर से निकलने में भी घबराती थीं, आज पूरे क्षेत्र के लिए प्रेरणा बन चुकी हैं। प्रदेश के इन सभी जिलों से ऐसी कई महिलाएं निकल कर आई हैं जिनकी मिसाल आज सफल जनप्रतिनिधि के रूप में दी जाती है। उन्हीं मिसालों में से एक है मध्य प्रदेश के पन्ना जिले के कटकहा ग्राम में रहने वाली जनपद पंचायत सदस्य श्रीमती जीराबाई सपेरा। कोशिशों से कामयाबी की कहानी लिखने वाली जीराबाई का आज इलाके की हर दिशा में नाम है। लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब ये प्रतिभावान महिला गरीबी और अभावों से जूझ रही थी। सांप बिच्छू का इलाज करने वाले अपने सपेरे पति के साथ किसी तरह जीवन यापन कर रही थी।
पहला मांगते खाते थे, बाल बच्चे को पालते थे, नदियाँ गोड़ते थे। पति मेरा मांगता था और बनी बूता लगती थी तो हम और कर आते थे, सब्जी भाजी लगाते थे।
मगर तभी उसकी जिंदगी में मसीहा बनकर साथ निभाने आई तेजस्विनी। तेजस्विनी के पार्वती स्व सहायता समूह से जुड़ने के बाद जीराबाई की सोच बदलने लगी।
सबली महिला बोली, कहने लगी कि चुनाव लड़ो। चुनाव में सबली महिला में कि हमको आप जिताओगी? कहने लगी हाँ जिताएंगे। हम 13 गांव हैं, 13 गांव में गए, सबली महिला ने हमको चुन के जितवा के जनपद में बना लिया।
समूह से मिले संबल और तेजस्विनी की प्रेरणा से जीराबाई वर्ष 2015 के त्रिस्तरीय चुनाव में जनपद पंचायत सदस्य के रूप में उम्मीदवार बनी, जहां उनके खिलाफ 4 कद्दावर उम्मीदवार विपक्ष में थे। लेकिन जीराबाई के हौसले के आगे किसी की ना चली और आखिरकार अच्छे मतों के साथ जनपद पंचायत सदस्य के रूप में चुन ली गईं।
जब से हम जनपद में जीते हैं तो हमारे सबले कार्यालय में, ब्लॉक में खूब अच्छी पिरच है, अच्छा सत्कार होता है, बदलाव को अच्छा आया। आज मैं बहुत खुश हूँ।
जीराबाई की तरह ही कामयाबी की एक और दास्तां लिखी है टीकमगढ़ जिले के ग्राम गैलवारा की द्रौपदी यादव ने। एक घरेलू महिला के रूप में जीवन यापन करने वाली द्रौपदी यादव एक समय पारिवारिक जिम्मेदारियों को ही अपनी मंजिल मान चुकी थी।
खेती किसानी कह रहे पहले तो हम परेशानी तो पहले से रही है हमें बहुत। हमने मुड़े मुड़े तसलन मट्टी डाई हमने खुद।
लेकिन जब द्रौपदी को तेजस्विनी का साथ मिला तो उनके भीतर छिपी हुई नेतृत्व क्षमता ने विस्तार पाना शुरू कर दिया।
समूह में जुड़े तो ऐसे कछु हमारे सब महिला में कोई ऐसी जानती ना थी। समूह में जुड़े तो फिर तो मीटिंग मीटिंग में गए तो उन्होंने से आप समझाए, ऐसे उन्होंने समझाओ तो हम उनके दिमाग में आए।
समूह के हौसले से द्रौपदी भी पंचायती चुनाव में सरपंच प्रत्याशी के रूप में खड़ी हो गईं। वो भी ऐसे समय में जहां उनके विरुद्ध 11 दूसरे प्रत्याशी भी सरपंच बनने की होड़ में शामिल थे। लेकिन द्रौपदी के मिलनसार स्वभाव और कुशल नेतृत्व ने आखिरकार उन्हें विजेता बना ही दिया।
तो अब आगे की लगी, अब नहीं कह रहे अब तो वो तो जब ही उस समय अब सरपंच में समय हमारे एकाएक आ गई। <laughs> ये सुनी सोचत क्या अब हमने कहा कहें।
सरपंच बनते ही द्रौपदी ने गांव में शौचालय निर्माण, पेयजल व्यवस्था और महिला सशक्तिकरण जैसे मुद्दों पर विशेष ध्यान देते हुए कामयाबी की कहानी लिखनी शुरू कर दी। इन सभी तेजस्विनी महिलाओं की सफलता की फेहरिस्त के बीच प्रदेश के छतरपुर जिले की एक पंचायत ऐसी भी है जहां पंचायत के जनप्रतिनिधियों के रूप में 50% से अधिक तेजस्विनी समूहों की महिलाएं पदासीन हैं। छतरपुर जिले के बिजावर विकास खंड के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत पिपट में एक समय महिलाएं इतनी सक्रिय नहीं हुआ करती थीं और अधिकांश महिलाएं या तो घरेलू कामों में उलझी रहती थीं या फिर खेती किसानी के कामों में हाथ बटाया करती थीं।
बच्चों का काम करते थे, घर का काम करते थे और कुछ काम ही नहीं था।
खेती बाड़ी के काम संभालते थे और घर के बच्चे और घर संभालते थे।
लेकिन तेजस्विनी कार्यक्रम द्वारा गठित स्व सहायता समूहों से मिले मार्गदर्शन और सहायता से इन महिलाओं ने खुद पर भरोसा करना सीखा और अपने अंदर छिपे जनप्रतिनिधि को पहचाना।
हम लोग समूह में जुड़े तो समूह से हमें पता चला कि हमें क्या क्या काम करना है। चार चार औरतें बैठी समूह में तो उनने अपना अपना चर्चा की, फिर सबने कही कि चलो भैया तुम्हें सरपंच बनाने हमें, सो सबको सहयोग से हम लोग सरपंच बने।
मुझे बहुत खुशी है कि हम लोगों को ये मौका मिला कुछ करने के लिए, देश के लिए।
आज इस पंचायत में तेजस्विनी समूहों की लगभग 1/3 महिलाएं कर्मठता के साथ पूरे गांव का नेतृत्व कर रही हैं, आगे बढ़ रही हैं। तेजस्विनी के इन 6 जिलों में 2009 और 2015 में हुए पंचायती चुनावों के अनुसार अब तक कुल 7,481 स्व सहायता समूहों की महिलाएं उम्मीदवार के रूप में खड़ी हुईं, जिनमें से 3,645 महिलाएं जीत हासिल करके अपनी सफलता की कहानी लिख चुकी हैं, जो कि सही मायने में राजनीतिक महिला सशक्तिकरण का बेहतर प्रमाण है।
रुकती नहीं विरोधों से ये, सदा लड़े अवरोधों से ये, हार नहीं सीखी इसने ये जीतने को बनी, हार नहीं सीखी इसने ये जीतने को बनी। तेजस्विनी, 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 तेजस्विनी।